हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम कॉनिक सेक्शन का फर्स्ट पार्ट करेंगे और कॉनिक सेक्शन क्या होता है, क्यों यूजफुल है, देखो इस बार तो हम सिर्फ फॉर्मूले जानेंगे और इसके छोटे मोटे क्वेश्चन करेंगे। इनके एप्लीकेशंस क्या हैं वो सारे एप्लीकेशंस हम कब करेंगे भाई, ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है। अभी फिलहाल हम इलेवेंथ क्लास में इसके फॉर्मूले क्या हैं, कैसे काम करता है, क्या क्या है, सारी चीजें जानेंगे, ठीक है। देखिए देखिए बच्चों, देखिए इस कॉनिक सेक्शन में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई कोन है, क्या है बच्चों, कोई कोन है, ये हमारे पास आ गया कोन, इसको मैंने स्लांटली ऐसे कट कर दिया। अब कट किया तो देख सकते हैं आप ये एक इलिप्स बना रहा है। क्या बना रहा है, इलिप्स, मतलब प्रॉपर एक सर्कल नहीं बना रहा है, ठीक है, ऊपर नीचे से। अगर इसको मैं सीधा कट करूंगा तो सर्कुलर फॉर्म बनाएगा, ठीक है। इसका आधा अगर एक्सिस खींचूंगा तो, तो क्या फिगर बनाएगा, वर्टेक्स से थोड़ा ऊपर खींच दूंगा, ऐसे बना दूंगा तो क्या फिगर बना रहा है। तो ये सारी चीजें चार पार्ट्स में डिवाइड हुई। ये सारी चीजें कितने पार्ट्स में डिवाइड हुई, चार, कि किसको किस तरीके से एंगल वाइज काटें तो क्या बनेगा। तो इसको चार तरीके से बांटा गया और वो चार नाम कौन कौन से हैं, वो चार नाम हैं इस चैप्टर के, सर्कल, पैराबोला, ठीक है, इलिप्स और हाइपरबोला। तो इन चार नामों में बांटा गया इसको, सर्कल, पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला, ठीक है। ध्यान से सुनना बच्चों, ठीक। क्या क्या है, सर्कल, पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला। और प्यारे बच्चों मैं क्या कर रहा हूं, अब देखना, आपको एक सिंपल सी चीज देखनी है। सर्कल, पैराबोला, इलिप्स में सर्कल क्या हुआ कि जब आपको प्रॉपर तरीके से एक सर्कुलर फॉर्म, पैराबोला क्या हुआ कि उसी का आधा एक्सिस कैसे है, वो जो उसी का पैराबोला को अगर ऊपर नीचे जोड़ दिया जाए तो इलिप्स बना देगा, और पैराबोला को ही जब ओरिजिन से थोड़ा ऊपर खिसका दिया जाए तो हाइपरबोला बन जाएगा। कैसे कैसे ये सारे नाम मैं एक एक करके डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं पैराबोला। तो क्या होता है बच्चों पैराबोला, ध्यान से देखिए, बहुत सिंपल सी चीज है। देखो अगर मान लीजिए ये हमारे पास एक्सिस हो गया, ये हमारे पास एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है, और मैंने इस पे एक इस टाइप की ऐसी फिगर ले रखी है कुछ ये, ठीक है, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये एक्स डैश, ये वाई डैश, ठीक है। जहां पे इसने मीट किया वो हो गया वर्टेक्स, वो पॉइंट कौन सा हो गया भाई, वर्टेक्स। सही से लिखता हूं मैं, साफ सुथरा, वर्टेक्स, ठीक। अब इसी के पास से एक और चीज गुजरती है जिसे कहते हैं हम फोकस। क्या कहते हैं? फोकस। ये पॉइंट मान लेता हूं ए जीरो, क्योंकि एक्स एक्सिस पे, और इसी से गुजरने वाली लाइन को, ठीक है, हम लोग लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम के नाम से जानते हैं। मतलब ये असल में क्या होता है कि जब हम इसको खींच देते हैं, मतलब फोकस से कोई लाइन खींच देते हैं, तो ये हमारी लेटस रेक्टम की लेंथ हो जाती है। क्या हो जाती है? लेटस रेक्टम, ठीक है, जो कि लोकस से जाता है। अब ये डिस्टेंस हो गया ए। अब जितनी दूरी पे ये है उतनी ही दूरी पे एक और पॉइंट होगा, मतलब ए पे ही होगा, और इससे एक लाइन जाएगी जिसे हम लोग डायरेक्ट्रिक्स कहेंगे। क्या कहेंगे? डायरेक्ट्रिक्स, ठीक है, जितनी दूरी पे ये है उतनी। अब इसकी भाई इक्वेशन क्या होगी, ध्यान से सुनिएगा भाई। जब यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस ए है तो फोकस ए जीरो बना, ये पॉइंट आपका माइनस ए जीरो बना, तो भाई इसकी इक्वेशन क्या होगी? डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होगी x is equal to minus A. क्या होगी? x is equal to minus A. समझ में आ रही बात बच्चों? ठीक, अब देखेंगे हम जरा। अब बात आती है कि इक्वेशन ऑफ पैराबोला क्या होगा। इक्वेशन ऑफ पैराबोला क्या होगा? भाई हम जो इतना बड़ा पैराबोला खींच कवर कर रहे हैं तो इसकी कोई ना कोई इक्वेशन तो होगी। तो देखो बच्चों, हमेशा क्या याद रखना कि अगर एक्स एक्सिस पे पैराबोला बना हुआ है तो वाई के ऊपर स्क्वायर लोगे। अगर एक्स के ऊपर क्या बना हुआ है, पैराबोला बना हुआ है, तो वाई के ऊपर स्क्वायर लोगे और लिखोगे फोर ए एक्स, फोर ए ये रहा और एक्स एक्सिस बना वो, तो इक्वेशन आ गई y square is equal to four a x, ठीक है। और बच्चों length of latus rectum, length of latus rectum, ठीक है, ये फोकस से जाने वाली लाइन ये फिक्स होगी फोर ए, चाहे पैराबोला कैसा भी हो, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम यही होगा फोर ए, ठीक है। अब दूसरे टाइप का पैराबोला देखो, हो सकता है पैराबोला आपके पास ये आ जाए भाई, पैराबोला आपके पास ये आ जाए, ठीक है। तो ये आपके मान लीजिए फोकस हो गया, जो कि कितना बनेगा, फोकस आपका मान लो माइनस ए जीरो, ठीक है। अब जितनी दूरी पे ये उतनी ही दूरी पे एक और लाइन, डायरेक्ट्रिक्स बन गया, ठीक है। तो ये बन जाएगा क्या, आ, ये डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या आ जाएगी, x is equal to A, क्योंकि ये पॉइंट क्या है ए जीरो, ठीक है। और हाँ भाई, इक्वेशन ऑफ पैराबोला क्या बनेगा, इक्वेशन ऑफ पैराबोला, पैराबोला किस तरफ बना हुआ है, पैराबोला इस तरफ बना हुआ है। तो देखो हाँ जी, एक्स एक्सिस पे बना हुआ है तो इसका मतलब क्या होगा, वाई स्क्वायर, और फोर ए इस बार कैसा रहेगा, माइनस का, तो माइनस ऐसे लिख दो फोर ए एक्स, तो y square is equal to minus का फोर ए एक्स ये बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब जैसे एक और, ये सेकंड हो गया, ये फर्स्ट हो गया, ये थर्ड। अच्छा, पैराबोला कोई सा भी हो, लेटस रेक्टम यही रहेगा, ठीक है, बस डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन बदलती चली जाएगी, ठीक है। अब देखिए, जैसे ये देखिए, ये हो गया, हाँ जी, तो ये हो गया पैराबोला। मान लो यहाँ से फोकस पॉइंट, अब देखो ये वाई एक्सिस पे बना हुआ है तो जीरो ए, ठीक है, तो जितनी दूरी से ये गुजरा उतनी दूरी से ये भी गुजरेगा भाई, ठीक है। तो ये भी कितना, ये ए है तो ये क्या होगा, जीरो माइनस ए। और इस डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या होगी, इसकी इक्वेशन होगी y बराबर माइनस ए। क्या होगी, y बराबर माइनस ए, ठीक है, क्लियर। और इक्वेशन क्या होगी भाई इसकी, इक्वेशन ऑफ पैराबोला, हाँ क्या होगा भाई इसका, किस पे बन रहा है, y पे बन रहा है तो x के ऊपर स्क्वायर और फोर ए वाई इस तरीके से, ठीक है जी। चलो अब फोर्थ, हाँ जी, अब की बार पैराबोला यहाँ नीचे से ऐसे जाएगा, ठीक है, हम्म, हाँ जी, तो जित ये हो गया फोकस आपका, क्या होगा, जीरो माइनस ए, ठीक है। अब जितनी दूरी पे ये जा रहा है उतनी दूरी पे ये भी जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन गया, ये बन जाएगा जीरो ए, और डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या बन जाएगी, y बराबर ए, क्या बन जाएगी, y बराबर ए, ठीक है जी। अब इसकी इक्वेशन क्या बनेगी, इक्वेशन ऑफ पैराबोला, पैराबोला क्या बन जाएगा भाई, एक्स स्क्वायर बराबर, हाँ जी, फोर ए कैसा माइनस का माइनस बाहर y, तो कितना आ गया, x square is equal to minus four A Y. और इसी तरीके के चार पैराबोला बनेंगे और ये चारों पैराबोला की इक्वेशन आपको याद होनी चाहिए। प्लस साथ ही साथ क्या होना चाहिए बच्चों, आपको ये सारे डायरेक्ट्रिक्स पॉइंट्स ये कवर होने चाहिए। तो आपको मैंने पैराबोला के चारों इक्वेशन करवा दिए, फटाफट इसको कवर कर लो आप। चलिए नेक्स्ट देखेंगे बच्चों, चलिए अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। पैराबोला की सारी इक्वेशन, डायरेक्ट्रिक डायरेक्ट्रिक्स की सारी इक्वेशन मैंने बताई थी। अब इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं पैराबोला से। ये समझ लीजिए 11.2 आज खत्म करा दूंगा मैं, है ना। 11.2 कर लो बच्चों। हम्म, जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए बच्चों, 11.2 क्या बोला है, y square is equal to twelve x. कह रहा भाई इसमें ना find the coordinate of focus, focus का कोऑर्डिनेट निकालो, एक्सिस ऑफ पैराबोला बताओ और डायरेक्ट्रिक इक्वेशन बताओ और लेटस रेक्टम। ठीक है जी, सबसे पहले क्या बताना है, फोकस और एक्सिस ऑफ पैराबोला। आप तो इतना पता ही है भाई कि y के ऊपर स्क्वायर है तो इसका मतलब x पे बना हुआ पैराबोला। तो हम कहेंगे the given parabola lies on, the given parabola lies on किस पे, x axis पे। कैसे पता चला, क्योंकि y के ऊपर स्क्वायर है। अगली बात पूछी उसने फोकाई, तो नाउ y square बराबर ट्वेल्व एक्स है और भाई इक्वेशन क्या कहती है, कोई सी भी इक्वेशन देख लो, y square बराबर फोर ए एक्स, वाई स्क्वायर बराबर minus four a x, x square बराबर फोर ए वाई, एक्स स्क्वायर बराबर माइनस फोर ए वाई, यानी सारे के सारे के इक्वेशन फोर के टर्म में है, फोर के मल्टीपल के टर्म में है। तो क्या मैं इसे four into three into x लिख सकता हूं? तो यानी ए की जगह पे कौन आया, थ्री। सो फोकस इज, फोकस क्या बनेगा बच्चों, थ्री जीरो। क्या बनेगा, three zero. So equation of directrix, directrix equation क्या बनेगी भाई, x बराबर क्या बनेगा भाई, ये थ्री है तो माइनस वाला बन जाएगा, अगर प्लस वाला, अगर प्लस वाला है तो माइनस का बनेगा और माइनस वाला है तो प्लस का बनेगा। ठीक है, ठीक। अब क्या चाहिए, और क्या चाहिए, और चाहिए हमें length of latus rectum. Now length of latus rectum, तो इसका फॉर्मूला मैंने फोर ए बताया, फोर ए कितना है थ्री, तो ट्वेल्व, ये कितना आ गया ट्वेल्व। ठीक है, तो इस तरीके से 11.2 का मैंने फर्स्ट क्वेश्चन आपको करा दिया। अब देखेंगे आप 11.2 का, मान लीजिए मान लीजिए मान लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स ये करवाऊंगा मैं। ठीक है, आपको दिया हुआ है एक्स स्क्वायर बराबर माइनस नाइन वाई, तो इसमें भी पहले आपको पैराबोला बताना है कि पैराबोला कौन सा है। तो भाई बताओ पैराबोला किस पे, एक्स के ऊपर स्क्वायर है ना, तो हम कहेंगे द गिवन पैराबोला लाइज ऑन किस पे, वाई एक्सिस पे। क्यों भाई, क्यों वाई एक्सिस पे, क्योंकि एक्स के ऊपर स्क्वायर है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्या पूछा है, नाउ, हाँ जी, एक्स स्क्वायर बराबर माइनस का नाइन वाई दिया हुआ है। तो अब देखो मैंने आपको क्या बताया था भाई, सारी चीजें किसमें चलेंगी, फोर के मल्टीपल में चलेंगी। अब भाई नाइन तो किसी का फोर का मल्टीपल हो ही नहीं सकता, तो क्या करेंगे, अपनी मर्जी से फोर से मल्टीप्लाई, अपनी मर्जी से फोर से डिवाइड, अपनी मर्जी से फोर से मल्टीप्लाई, अपनी मर्जी से फोर से डिवाइड। इस वाले फोर को अंदर ले जाओ, फोर माइनस का नाइन बाय फोर वाई, तो भाई आ गया। तो लो जी बस अब क्या है, नाउ फोकस, फोकस, फोकस क्या बनेगा, हाँ जी कौन से एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे, तो zero comma minus nine by four, ये फोकस है, ठीक है। फोकस हो गया। फोकस के बाद क्या, डायरेक्ट्रिक्स, डायरेक्ट्रिक्स इक्वेशन, हाँ जी वाई एक्सिस पे है तो वाई बराबर प्लस का नाइन बाय फोर, क्या होगा, प्लस का, क्योंकि अगर फोकस माइनस में तो ये प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अगला क्या पूछा है, length of latus rectum, length of latus rectum, तो फोर ए, तो फोर इंटू में नाइन बाय फोर कट गया नाइन। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ए तो माइनस नाइन बाय फोर है, तो भाई जरा सोचो तो सही, दिमाग तो लगाओ, लेंथ कभी माइनस में होती है क्या, कभी नहीं होती, तो इसलिए प्लस में, ठीक है। चलो तो इसके छह क्वेश्चन थे, ठीक है, छह क्वेश्चन थे जिसमें से मैंने आपको दो करवाए हैं और आपको चार करने हैं, तो जल्दी जल्दी ये करो, फिर मैं बाकी के क्वेश्चन कराता हूँ। जल्दी इसको नोट करो फटाफट, ठीक है। चलो ये नोट कर लिया होगा। अब देखो आप इसके बाकी के चार क्वेश्चन बच्चों, ठीक है, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ, ये आपको खुद करने, मैंने आपको बता ही दिया है, जिसमें फोर का मल्टीपल ना बने उसमें क्या करना है, अपनी मर्जी से फोर से मल्टीप्लाई, अपनी मर्जी से फोर से डिवाइड। चलो अब आता है क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन एट में से कोई एक कराऊँगा, जैसे सेवन करा रहा हूँ, एट आपको खुद करना है। सेवन में क्या रखा, फोकस है भाई सिक्स जीरो और डायरेक्ट्रिक्स है डायरेक्ट्रिक्स है x बराबर माइनस सिक्स, तो कह रहा है what is the equation of parabola. ठीक है जी, हाँ जी, फोकस सिक्स है पैराबोला, हाँ तो ये फोकस है सिक्स जीरो और डायरेक्ट्रिक्स है x बराबर माइनस सिक्स, तो इसका मतलब क्या है, the parabola lies on, the parabola lies on किस पे, एक्स एक्सिस पे। So the equation of parabola, equation of parabola क्या बनेगा भाई, y square is equal to four a x, y square is equal to four a कितना है सिक्स, क्योंकि जो फोकस होगा वही ए होगा, तो छह चौक चौबीस एक्स, तो y की वैल्यू ये कितना आ गई इक्वेशन, y square बराबर ट्वेंटी फोर एक्स। इसके बाद नाइन्थ टेंथ ये भी आप कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या बोला, नाइन्थ टेंथ में क्या बोला है, फोकस दिया हुआ है, तो भाई फोकस तो आपको पता ही फोकस ए होता है, ठीक है, और अगर थ्री जीरो दिया है तो इसका मतलब एक्स एक्सिस पे है, और जीरो थ्री दिया होता तो मतलब वाई एक्सिस पे है, तो इस तरीके से कर सकते हो आप। अब क्वेश्चन नंबर आता है इलेवन और ट्वेल्व, तो दोनों में से मैं कोई एक करा देता हूं, तो जैसे मान लो मैं ट्वेल्व करा देता हूं आपको, ठीक है। इसमें कह रहा है वर्टेक्स पासिंग थ्रू द, देखो कह रहा है जो पैराबोला है उसका वर्टेक्स जीरो जीरो है, इसका मतलब ओरिजिन से पास है, लेकिन जो पास कर रहा है वो, वो कर किससे रहा है, फाइव टू से, किससे कर रहा है, फाइव टू से, ठीक है, जो पैराबोला पास कर रहा है फाइव टू से, और वो भी किसके, वाई एक्सिस के, किसके, वाई एक्सिस के, मतलब पैराबोला कुछ इस टाइप से होगा भाई, पैराबोला वाई एक्सिस से पास कर रहा है, और कहां से पास कर रहा है, फाइव टू से, ठीक है। हम्म मतलब वही मान लो ये होगा कुछ, मतलब ये पैराबोला सही बना नहीं, इसका मतलब पैराबोला फिर कुछ ऐसा होगा, ऐसा कुछ होगा, ठीक है, जो कि फाइव टू यहाँ यहाँ मान लो फाइव और टू ऐसे पास कर रहा है। तो पहले the given parabola lies on किस पे भाई, वाई एक्सिस पे, so the equation is, so the equation is, equation क्या बनी, y square is equal to four a x, ठीक है, sorry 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 sorry, x square is equal to four a y, ठीक है। The parabola is passing through the point, through the point, कौन से पॉइंट से पास कर रहा है, फाइव टू से। सो, क्या करेंगे भाई, x की जगह पे फाइव पुट करेंगे और y की जगह पे टू पुट करेंगे, समझ रहे हो, क्योंकि पॉइंट दिया हुआ है हमें। तो पांच का पच्चीस, चार दूनी आठ, a की वैल्यू आ गई पच्चीस बटा आठ, ठीक है, a की वैल्यू आ गई पच्चीस बटा आठ। So the equation of parabola, parabola is, ठीक है, यहाँ पे लेट करना पड़ेगा, let the equation, equation of parabola is, son of parabola is, ठीक है, तो ये और इसको फर्स्ट, ठीक है, the equation of parabola is, तो क्या बनेगा, X square four A Y, X square four, A की जगह पे पच्चीस बटा आठ वाई, चार से इसको काटो दो, दो यहाँ पे डिवाइड कर रहा है, वहां जाके मल्टीप्लाई करेगा, टू एक्स स्क्वायर बराबर पच्चीस वाई, और यही आपका इक्वेशन है। और ये आपकी मर्जी है, आप चाहो तो टू को इधर भेजो, आप चाहो तो टू को इधर मत भेजो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आपका 11.2 जो है पैराबोला का टॉपिक खत्म हो गया है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे के क्वेश्चंस करेंगे, आगे के मतलब इलिप्स शुरू करवाऊंगा और खत्म भी करवा दूंगा, ठीक है। चलिए बाय।